हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज है रूप चौदस, मतलब काली चौदस भी कहते हैं, नरक चतुर्दशी भी कहते हैं। तो आप सभी को रूप चौदस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। उसके अलावा कल की तारीख में 12 नवंबर को दीपावली भी है, तो आप सभी को शुभ दीपावली, हैप्पी दीपावली। और दोस्तों अभी आपको पता है कि त्योहारों का सीजन चल रहा है, धनतेरस, दीपावली वगैरह, ये त्यौहार वाला सीजन चल रहा है। तो अभी सबको ही टाइम इतना ही मिल पाता है, घर के लिए भी काम है, बाजार के भी काम है, तो मुझे भी इतना ही टाइम मिल पा रहा है। तो क्या है कि ये वीडियो लाने में थोड़ी देरी होती रहेगी, तो एडजस्ट कर लीजिएगा। और वीडियो भी देना ज़रूरी है क्योंकि आपका भी थोड़ा एंटरटेनमेंट हो जाएगा और जानकारी भी आपको मिलती रहेगी। क्योंकि कल की तारीख में क्या है कि दिवाली है तो Muhurt Trading भी होती है, आपको सभी को पता है। काफ़ी लोग नए हैं, उनको नहीं पता है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि Muhurt Trading दिवाली वाले दिन होती है। एक घंटा मार्केट खुलता है। भले दिवाली वाले दिन तो वैसे छुट्टी रहती है, पर एक घंटा मार्केट क्या है कि शुभ के लिए। लोग क्या है कि दिवाली को कोई गहने खरीदते हैं, कोई बर्तन खरीदते हैं, शुभ के लिए कुछ ना कुछ खरीदते हैं। उसी तरह से स्टॉक मार्केट का भी एक नियम है कि भाई शुभ के लिए पूरा मतलब साल शुभ जाए हमारा स्टॉक मार्केट का। स्टॉक मार्केट की भी काफ़ी लोगों का बिजनेस है, तो उसके लिए क्या है कि एक घंटा दिवाली के दिन मार्केट खुलता है, तो उसके टाइम Muhurt Trading कहते हैं, उसको Muhurt Trading कहते हैं। करीबन छः बजे से लेकर सवा सात बजे के बीच में मार्केट खुला रहेगा, मतलब सवा छः सवा सात खुला रहेगा, पर आप छः बजे तैयार रहिएगा, सिर्फ एक घंटा खुलता है। अगर आपको कोई ऐसे स्टॉक लेने हैं, कल मैं आपको बता दूंगा, ऐसा पूरा Portfolio बताऊंगा जो लॉन्ग टर्म और अच्छे शेयर्स हों। वैसे मैंने पिछले वीडियो के अंदर बताया था, पिडिलाइट बताया था, टाइटन बताया था, दोनों ही अच्छे शेयर हैं, मतलब रिस्क कम रिस्क वाले शेयर हैं। तो मुझे लगता है Muhurt Trading के अंदर हमें कम रिस्क वाले स्टॉक ही लेने चाहिए, ज़्यादातर जो लार्ज कैप स्टॉक है, बढ़िया ग्रोथ वाले स्टॉक। तो कल की तारीख में मैं कोशिश करूंगा कि आपको वो पूरा Portfolio बताऊं, ठीक है। और आप भी, आपके भी नज़र में कोई अच्छे शेयर तो आप भी ध्यान रख सकते हैं, मतलब आप मुहूर्त के लिए, मतलब आप एक शगुन के लिए एक आधा शेयर, दो शेयर जो भी ले सकते हैं। नहीं लेना तो मत लीजिए, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पर काफ़ी लोग क्या है कि शुभ के लिए खरीदते हैं, भाई लक्ष्मी जी वाला दिन है दीपावली वाला, तो थोड़ा बहुत शुभ हो जाता है, भाई कुछ ना कुछ खरीदारी कर ली स्टॉक मार्केट, तो ये शुभ माना जाता है। इसीलिए क्या है कि Muhurt Trading होती है। समझ में आ गया। और कल सवा छः बजे से लेकर सवा सात बजे के बीच में, मतलब यूँ मान के चल लीजिए आप छः बजे से लेकर सवा सात के बीच में आप तैयार रहिएगा और इसके बीच में आप खरीद सकते हो। उसके बाद क्या है कि कोई शेयर बाय और सेल नहीं होगा, ठीक है। ये स्पेशली दिवाली वाले दिन खुलता है। और कल की तारीख में मैं कोशिश करूंगा कि पूरा Portfolio आपको बताऊं जो कम रिस्क वाले शेयर्स हों, जो आप Muhurt Trading के अंदर बाय कर सकते हो। तो इसीलिए Telegram चैनल को ज्वाइन करके रख लीजिए ताकि क्या ही मैं वीडियो डालूँ तो सीधा नोटिफिकेशन मिल जाए। Telegram और WhatsApp दोनों की लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। अब दोस्तों जो अभी सारे आईपीओ चल रहे हैं उनके लेटेस्ट अपडेट के बारे में जानेंगे। Ask Automotive का आईपीओ का अलॉटमेंट स्टेटस आ चुका है, लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम, और उसके अलावा जिन लोगों ने हमें जानकारी दी उनके भी नाम वीडियो के अंदर फ्लैश करेंगे। Protean IPO, उसकी भी लिस्टिंग 13 नवंबर को होने वाली है, उसकी भी लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम जानेंगे। दो अपकमिंग आईपीओ की डेट्स की अनाउंसमेंट फिक्स हो गई है, अब वो आने वाले हैं, तो उनके बारे में भी जानकारी लेंगे। उससे पहले दोस्तों ESAF small finance bank का जो आईपीओ है उसकी लिस्टिंग थी फ्राइडे को, और जैसा हमने एक रेंज गैस की थी, मतलब जो जीएमपी चल रही थी उस अनुसार जो लिस्टिंग होने वाली थी अस्सी रुपए के आसपास, जो बीस रुपए इसकी जीएमपी चल रही थी।
पर हमने एक रेंज गैस की थी कि भाई मार्केट थोड़ा डाउन भी हो सकता है, क्योंकि उस दिन मार्केट डाउन था और मार्केट ऊपर भी जा सकता है। तो मार्केट डाउन था तो उस कारण क्या है कि थोड़ा लिस्टिंग पर हमें इफेक्ट देखने को मिला और इकहत्तर सेवेंटी वन रुपीज़ के आसपास लिस्टिंग देखने को मिली। मतलब हमने range seventy two ninety rupees guess की थी, उसके आसपास लिस्टिंग हमें देखने को मिल गई। क्योंकि ये चीज़ फिक्स नहीं होती, मैंने आपको बताया कि जीएमपी के अनुसार जरूरी नहीं कि लिस्टिंग हो, मार्केट पर भी डिपेंड करता है। मार्केट कमजोर है तो थोड़ा बहुत हमें लिस्टिंग धीमी भी देखने को मिलेगी, पर फिर भी लोगों को बीस परसेंट जैसा प्रॉफिट देखने को मिल गया। इकहत्तर रुपये में खुला था और चौहत्तर रुपये आसपास कुछ ये हाई बना के आया था। उसके बाद उनसत्तर रुपये पर ये क्लोज हुआ था और हमने कहा भी था कि थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग, उसके बाद थोड़ा और प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिएगा और उसके बाद चाहे तो थोड़े बहुत शेयर्स रख सकते हैं, बाद में इसको क्या है कि जब और थोड़ा अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिले तब हम सेल कर सकते हैं। पर्सनली मैंने सेवेंटी वन रुपीज़ के अंदर एक हज़ार शेयर्स बाई किए थे। मतलब मैं आपको सिर्फ जानकारी के लिए बता रहा हूँ और आपको लेने नहीं लेने की सलाह नहीं दे रहा हूँ, ठीक है। वो मैंने बाई किए थे और मेरा भी टारगेट था, मैंने सोचा कि अस्सी के आसपास चला जा सकता है, पर मार्केट भी उस दिन बहुत कमज़ोर था, इस कारण वो लेवल क्रॉस नहीं कर पाया। उम्मीद है कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर ये अपना लेवल दिखाए। बाकी बाय और सेल का रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, सिर्फ आपको जानकारी दे रहा हूँ। आगे क्या करना चाहिए, आगे तो देखो मेरा तो विचार यही था लिस्टिंग गेंस के हिसाब से ही भाई टुकड़ों टुकड़ों में प्रॉफिट बुक करना। पहले थोड़ा प्रॉफिट बुक करो, फिर थोड़ा अपवर्ड मूवमेंट आए, फिर थोड़ा प्रॉफिट बुक करो, फिर अपवर्ड मूवमेंट आए, फिर थोड़ा प्रॉफिट, यही मेरा इरादा था। आप लोगों ने क्या किया है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर दोस्तों आस्क ऑटोमोटिव का आईपीओ का अलॉटमेंट स्टेटस आ चुका है लिंक इन टाइम की वेबसाइट पर। मतलब आप यूँ समझ लीजिए सुबह को हमें इसका अलॉटमेंट स्टेटस देखने को मिल गया। कल रात को लोगों को, काफ़ी लोगों को एसएमएस वगैरह भी मिल गए थे। तो जिन लोगों ने हमें जानकारी दी, हम हमेशा उन सभी के नाम वीडियो के अंदर फ्लैश करते हैं। हेतवी पटेल, आर एम लगधीर, अशोक राजपुरोहित, केवल वाजा, जयदीप पटेल, अर्पित, दुष्यंत, राकेश, मारुति, इन सभी लोगों ने सबसे पहले हमें जानकारी दी। जिन लोगों ने सबसे पहले हमें जानकारी दी उनके नाम वीडियो के अंदर फ्लैश कर दिए जाते हैं। आप भी हमेशा कोशिश कीजिए कि भाई आपके पास ऐसी कोई जानकारी हो तो हम हमें Instagram पर मैसेज करके बता सकते हैं, तो उन सभी के नाम वीडियो के अंदर फ्लैश कर दिए जाएंगे। अब इसकी भी लिस्टिंग हो सकता है या तो मंडे को हो या तो फिर जो ये दिवाली वाली छुट्टियां खत्म हो जाए उसके बाद इसकी लिस्टिंग हमें देखने को मिल सकती है। बाकी इसकी लिस्टिंग डेट थोड़ी पीछे थी क्योंकि अब अलॉटमेंट जल्दी आ रहे हैं तो क्या है कि लिस्टिंग डेट वगैरह भी चेंज हो रही है। तो मैं अपडेट आपको कर दूंगा वैसे Telegram चैनल पर। और Protean IPO की तो तेरह नवंबर को लिस्टिंग है, पर इसकी अभी डेट अभी अनाउंसमेंट नहीं हुई है। बाकी जीएमपी की बात करें तो चालीस रुपये पर शेयर, तिरपन शेयर्स का लॉट है, दो हज़ार एक सौ बीस रुपये एक लॉट पर फायदा बता रहा है। परसेंटेज वाइज करीब करीब चौदह परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है, तो ठीक ठाक है। इसके आसपास लिस्टिंग हो जाए तो बढ़िया बात है। और पर्सनली मेरी बात करें तो मुझे एक लॉट अलॉट हुआ है रिटेल कैटेगरी के अंदर। मैंने आपको कहा था कि रिटेल कैटेगरी के अंदर थोड़े चांसेस ज़्यादा हैं तो रिटेल कैटेगरी के अंदर मिल सकता है, तो मैंने एक मुझे एक लॉट रिटेल कैटेगरी के अंदर मिला है और इतना ठीक है। और कल दोनों आईपीओ की लिस्टिंग डे स्ट्रेटेजी वाला वीडियो भी आपको मिल जाएगा। फिर दोस्तों दो अपकमिंग आईपीओ की डेट फिक्स हो गई है।
अभी तक टाटा टेक्नोलॉजीज के आईपीओ की डेट फिक्स नहीं हुई है। काफ़ी लोग टाटा टेक्नोलॉजीज के आईपीओ को लेकर इंतजार कर रहे हैं कि भी इसकी डेट्स कब अनाउंस होगी, इसीलिए मैंने सोचा कि आपको भी जानकारी दे दूं। अभी तक डेट्स वगैरह कोई भी अनाउंसमेंट नहीं हुई है और नवंबर को होने वाली थी, मतलब फिक्स ही था कि भाई नवंबर को आ जाएगी, क्योंकि शेयर होल्डर कोटा के बारे में जानकारी आ गई थी, टाटा मोटर्स का शेयर ले लीजिए, तो सबने सोचा था कि भाई नवंबर तक तो आ ही जाएगा, पर अभी तक नहीं आया है। उम्मीद है कि जल्दी इसकी डेट्स अनाउंस होते हुए हमें देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले Gandhar Oil IPO ओपन होगा 21 नवंबर से लेकर 23 नवंबर के बीच में। प्राइस बैंड मार्केट लॉट नहीं आया है, जल्दी इसकी अनाउंसमेंट हो जाएगी। गांधार ऑयल ये अलग अलग टाइप के ऑयल्स बनाती है, कंपनी काफ़ी अट्रैक्टिव नजर आ रही है। अब इसका प्राइस बैंड मार्केट लॉट अगर अट्रैक्टिव आता है तो मुझे लगता है इसकी डिमांड काफ़ी अच्छी बन सकती है। फिर दोस्तों फेड बैंक फाइनेंशियल्स 22 नवंबर से 24 नवंबर के बीच में ये आईपीओ ओपन रहेगा। इसका भी प्राइस बैंड मार्केट लॉट नहीं आया है, जल्द ही इसकी अनाउंसमेंट होते हुए हमें देखने को मिलेगी। ये थे सारे आज के अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। और Telegram, Instagram और Free में डीमेट अकाउंट सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। WhatsApp चैनल को भी जरूर ज्वाइन कीजिए, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।